नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, पिछली वीडियो में हमने करी थी शिक्षण योजना कक्षा आठ इतिहास। हमारा जो प्रकरण था वो था भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना। उसमें हमने इसके भाग एक के बारे में पढ़ा था। आज हम इसके भाग दो के बारे में देखेंगे। तो चलिए साथियों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले इसमें दिनांक, कक्षा आठ, विषय इतिहास, अवधि पैंतीस से चालीस मिनट। लर्निंग आउटकम, बच्चे ब्रिटिश कंपनी तथा भारतीय राजाओं के बीच हुई संधियों का वर्णन करते हैं। बच्चे प्लासी के युद्ध एवं बक्सर के युद्ध तथा उनके परिणामों के विषय में बता पाते हैं। इसके बाद है प्रकरण भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना भाग दो। सहायक सामग्री है पाठ्यपुस्तक, श्यामपट्ट, चौक, डस्टर और दीक्षा ऐप पर उपलब्ध सामग्री। फिर है सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं। सबसे पहले इसमें चरण, समय और फिर आकलन के तरीके। शिक्षण के प्रारंभ में शिक्षक बच्चों के पूर्व ज्ञान का पता लगाने के लिए उनसे पाठ के प्रथम भाग में पढ़ाई गई पाठ्य सामग्री के संबंध में परिचर्चा करेंगे तथा प्रश्न पूछेंगे, जिसकी अवधि होगी पाँच मिनट और आकलन के तरीके हैं प्रश्नोत्तर या परिचर्चा एवं सहभागिता। तो शिक्षक प्रश्न पूछेंगे कि पहला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी किन फसलों के बागान भारत में लगाती थी? कर्नाटक के कितने युद्ध लड़े गए और राजाओं और नवाबों को अंग्रेजों से क्या खतरा था? यह बच्चों के लिए समस्यात्मक प्रश्न होगा। फिर है शिक्षण के दौरान शिक्षक छात्रों को बताएंगे कि आज हम भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना नामक पाठ के द्वितीय भाग का अध्ययन करेंगे। राजाओं डैश डैश अधिकार जमाया। शिक्षक स्पष्ट उच्चारण एवं हाव भाव के साथ पाठ का आदर्श वाचन करेंगे, जिसकी अवधि होगी 20 मिनट और आकलन के तरीके हैं अवलोकन तथा सुनकर। फिर आदर्श वाचन के उपरांत शिक्षक पाठ के मुख्य बिंदुओं को श्यामपट्ट पर लिखेंगे तथा छात्रों से उन्हें उत्तर पुस्तिका में लिखने के लिए कहेंगे। फिर है श्यामपट्ट कार्य।
इसमें पाठ के मुख्य बिंदुओं को लिखा जाएगा, जैसे कि कंपनी को भेंट देने और उसकी सेना का खर्चा उठाने में भारतीय राजाओं पर बहुत बोझ पड़ने लगा। कंपनी कारीगरों से बहुत कम कीमत पर माल खरीदती थी और सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में अली वर्दी खान की मृत्यु होने पर उसका पौत्र सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी के मैदान में सिराजुद्दौला तथा क्लाइव की सेनाएँ आमने सामने हुई। मीर कासिम एक योग्य शासक था, वह बंगाल की दशा को सुधारना चाहता था। प्लासी की जीत ने अंग्रेजों की आर्थिक स्थिति मजबूत की थी, वहीं बक्सर की जीत ने अंग्रेजों के पैर भारत में और मजबूत कर दिए। बक्सर के युद्ध के बाद क्लाइव ब्रिटिश गवर्नर बनकर भारत आया। क्लाइव ने मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय और अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ इलाहाबाद की दो संधियाँ की। फिर है शिक्षण के अंत में पठित पाठ्य सामग्री की परख के लिए शिक्षक छात्रों से निम्न का मिलान करने के लिए कहेंगे, जिसकी अवधि होगी दस मिनट और आकलन के तरीके हैं अवलोकन तथा सहभागिता। इसमें आ और बा इन दोनों का मिलान करना है। अलीनगर की संधि, दूसरा है प्लासी का युद्ध, फिर है बक्सर का युद्ध, इलाहाबाद की प्रथम संधि और इलाहाबाद की द्वितीय संधि। इनके आगे इनकी डेट दी गई है, सन दिए गए हैं जो कि आगे पीछे लिखे गए हैं। सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी, बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी, सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी, नौ फरवरी सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी और सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी। तो इसके बाद छात्र इसका मिलान करेंगे क्योंकि उन्होंने पाठ का पूरा अध्ययन कर लिया है, तो इससे पता लग जाएगा कि छात्र पाठ को कितना समझ सके हैं। फिर इसके बाद शिक्षक छात्रों को दीक्षा ऐप पर पाठ से संबंधित वीडियो दिखाएँगे। फिर है प्रदत्त गृह कार्य, निम्न प्रश्नों के उत्तर लिखिए। गृह कार्य की अवधि होगी पाँच मिनट। प्रश्न है, प्लासी का युद्ध किसके बीच हुआ था और बक्सर के युद्ध का महत्व बताइए। फिर है शिक्षण की आगामी कार्य योजना। शिक्षण के बाद संप्राप्ति परीक्षण में उभर कर आई कमजोरियों के सापेक्ष अगले दिन की कार्य योजना बनाई जाएगी। तो साथियों, यहाँ पर हमारी वीडियो समाप्त हो गई है। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए पाठ की शिक्षण योजना के साथ। तब तक के लिए सभी को नमस्कार।